नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राम नरेश यादव। उत्तर प्रदेश में माहौल चुनाव का है, सियासत गरमाई हुई है। समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगा रही है, भारतीय जनता पार्टी समाजवादी पार्टी पर आरोप लगा रही है। दौर सिर्फ तीखे प्रहारों का है और सियासी जंग है, वो भी ऐसी जंग जिस जंग में हर चाल जायज है। मकसद सिर्फ नेताओं का है, जीत जीत फिर जीत। आज बुंदेलखंड के दौरे पर उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा जी भी आए हैं। उनका हेलीकॉप्टर लगभग डेढ़ बजे झांसी के पुलिस लाइन ग्राउंड में उतरा। फिर वे बबीना विधानसभा क्षेत्र पहुंचे, जहां उन्होंने प्रबुद्ध सम्मेलन किया। लेकिन बबीना पहुंचने से पहले उनकी बातचीत कुछ पत्रकारों से हुई। उन पत्रकारों में मैं भी शामिल था। उनसे एक सवाल किया गया कि इस बार आप किन मुद्दों के साथ आए हैं। उन्होंने जवाब बड़े सधे हुए लहजे में दिया कि भाई हम तो पिछली बार का रिकॉर्ड तोड़ने आए। बोले बुंदेलखंड को जो कल बजट मिला था केंद्र सरकार में, केंद्रीय वित्त मंत्री ने जो बजट सुनाया था और आप सभी ने सुना, आज अखबारों में भी पढ़ा, अगर यदि कल सुना नहीं है तो उस बजट में एक चर्चा हुई, केन बेतवा लिंक परियोजना। यह बहुत पुरानी परियोजना है जिसके लिए कल के बजट में 1400 करोड़ रुपए मिला है। डिप्टी सीएम ने उसी का हवाला देते हुए आज कहा कि बुंदेलखंड के लिए चवालीस हजार करोड़ की परियोजना दी गई है, जिससे हर घर नल हर घर जल पहुंचेगा ही, साथ ही सिंचाई के लिए पर्याप्त पानी की व्यवस्था हो जाएगी। बात तो उनकी कहीं ना कहीं सही है, काफी हद तक सिंचाई सुधर जाएगी, सिंचाई की व्यवस्था सुधर जाएगी। लेकिन दोस्तों खास बात यह है कि इस परियोजना की शुरुआत अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में हुई थी, जो अब घिसटते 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 2022 तक पहुँच गई। यानी कि 2002 में जिस परियोजना की शुरुआत हुई, वो धरातल पे दिखने कब आई? 2022 में। ये है नेताओं के वादे। यदि समय पर परियोजना का काम हो जाता तो आज लोगों को पीने का पानी भी मिलता और खेतों में भी पानी मिलता, जिससे फ़सलें लहरा रही होती यहाँ की। दोस्तों, हमने भी बुंदेलखंड में आठ साल पत्रकारिता कर ली है। हम जब ग्रामीण क्षेत्रों में गर्मियों में निकलते हैं तो जो हमारी माताएँ बहनें हैं, वो अपने सर पर मटका, जिसे बुंदेलखंडी भाषा में घिल्ला कहते हैं एक एक किलोमीटर दूर से पानी भरकर लाती हैं। हाँ थोड़ा हमारे बुंदेलखंड का एक कल्चर है। हमारे भाई लोग घर पर भी बैठते हैं, तब भी वो बहनों और माताओं के साथ पानी भरने नहीं जाते हैं। इसे अन्यथा मत लीजिए, ये मेरा व्यंग है। तो आप ये सोचिए, लेट लतीफी के चलते जिस परियोजना को सस्ते में बनना चाहिए, वह परियोजना चवालीस हज़ार चवालीस हज़ार करोड़ में बनके तैयार होगी। एक और आपने बात सुनी होगी बुंदेलखंड में, एरच डैम। यदि एरच डैम समय पर बन जाता तो आज कितने किसानों को लाभ मिल जाता उसका। लेकिन हमारे भारतीय जनता पार्टी के नेता बड़े गर्व के साथ कहते हैं कि हम उसकी जाँच करा रहे। अरे भाई, अब इन्हें कौन समझाए? ये कैसी जाँच है जो अभी तक पूरी नहीं हुई? अरे, कितना कितना जनता को मूर्ख बनाओगे आप? जाँच के नाम पर आपने उसका बजट कितना महँगा कर दिया। भाइयों, हम और आप सिर्फ़ थोड़ी देर के लिए कल्पना करें, जब हम एक मकान बनाते हैं तो उसमें सरिया लगाते हैं। यदि मकान का काम महज कुछ साल के लिए रुक जाए तो सरिये में जंग लग जाता है। वहाँ करोड़ों रुपए खर्च हो चुका है, सरिया गल गया। अब आप जाँच कब कराओगे? पाँच साल पूरा बीत गया। अरे अब तक तो पानी मिलने लगना चाहिए था लोगों को। ऐसी जाँच कि जो हम टैक्स देते हैं, उस टैक्स का दुरुपयोग हो रहा है।
अब आप ये तो बताइए बुंदेलखंड में कितने काम हुए? आपने एक मेट्रो चलाने की बात कही कि झांसी को मेट्रो दे देंगे। अरे भैया, ढंग से सिटी बसें तो चला लो। इस महीने को सिटी बसें चली हैं, लेकिन उनका किराया इतना ज़्यादा है कि लोग कह रहे हैं, भैया, ऑटो ही से चल लो, वही ज़्यादा सही है। अब बताओ, फिर दिनेश शर्मा जी बोले बोले कि अब जो मतलब हमारी सीटें आई थी 2017 में, उसका तो हम रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। अब साहब बताओ, बुंदेलखंड में उनकी 19 सीटें आई थी, झांसी में पूरी चार की चार जीत गए आप, पूरी लोकसभा की जीत गए आप, अब क्या रिकॉर्ड तोड़ोगे? 19 तो सीटें ही हैं, अब आपके लिए 20 सीटें तो बुंदेलखंड में बन नहीं जाएँगी। चलिए खैर, नेता हैं, बोल देते हैं बड़ी बड़ी चीजें, लेकिन अब जनता भी बहुत समझदार है। भाइयों, जो हमारा वोट है ना, उसका बड़ा महत्व है। हम जनता के द्वारा जनता की सरकार चुनते हैं, लेकिन खास तौर पर देखा गया है कि आज भी रूढ़िवादी परंपरा चली आ रही है। मतलब हर जगह कुछ ही घरानों का दबदबा रहता है। जैसे न्याय व्यवस्था देश की सबसे सुगम व्यवस्था मानी जाती है, अगर कभी आप उसमें भी गौर करें ना, उसमें भी गिने चुने घरानों का दबदबा है। आज हमें यह परंपरा तोड़नी है। वास्तव में दोस्तों, जो नेता हो हमें उसी को चुनना चाहिए। बाकी वादे करने वाले तो तमाम आएँगे, तमाम जाएँगे। यदि आज हमने गलत फैसला किया तो अगले पाँच साल हम सिर्फ यही कहते रहेंगे, काहे भैया का हो रहा हो, हमें तो पतो ही नहीं पड़ रहा का चल रहा हो, चल रहा हो चल रहा हो मैं फिर पाँच साल आ जाएँगी। जिनको हम पूरी पाँच साल कोसेंगे, हम अपनी शॉर्ट मेमोरी के चलते जब वक्त आएगा हिसाब चुकाने का, तब भूल चुके होंगे। तो भैया, इतनी देर आपने हमें सुनो, सो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार आप विचार जरूर कर लीजिए, काय की अब जनसभाएं हुए हैं, रैली हुए हैं और नेताजी आए हैं, बड़ी बड़ी बात के हैं, सो बातन के लपेड़े में नहीं आने।
बहुत सोच समझ के मतदान करने जा बार। भाइयों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।